हे एवरीवन वेलकम बेक तो में यूट्यूग चैनल दमायास हिंदी आज की वीडियो में गईसमा आपको जहंडू ब्राण के आईश्पवात घन के बारे में रिव्यू दूंगी इसके बारे में बताऊंगी कि ये पाउडर आपके बोड़ी को आपकी शरीर को किस तरीके से फायदा देता है डेटेल में गईसा जपने इसका रिव्यू करेंगे बैनिफेट, साइड फेक्ट, यूज़स, प्राइज, डोजन, सब के बारे में तो गई सथी आप सरीर की इम्मुनिटी को बढ़ाना चाते हैं या फिर बार-बार होने वाले कफ, खासी, जुकाम, बुखार जैसी समस्या से परिशान है या फिर वाइरल इंफेक्शन से अपने सरीर को प्रटेक्ट करना चाते हैं ये वीडियो आपके लिए बहुत ही जादा अमेजिंग और इंपोटेंट होने वाली है तो पूरी वीडियो को देखना न भूले, चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन पर प्रेस कर दे जिससे जो भी हम वीडियो डालते हैं, उनका नोटिफिकेशन आपके पास पहुंसता रहे तो चलिए दोस्तों बिना टाइम वेस्ट के उपन बात कर लेते हैं जंडू ब्राण के आईश्कवात घन्म के वारी में यह मार्केट में गईस आपको एक पाड़ो फो में मिलता है जिसका उपयोग आपके सरीर को संक्रमर से बचाने में किया जाता है प्रत्रच्छ प्रणाली को बहतर बनाने में बहुत अच्छी से मदद करता है संक्रमर से जोड़े लच्छड़ों को दूर करने का काम करेगा वाइरल वखार और कफ में यह बहुत ज़्यादा आरम दैक माना जाता है इंग्रीडेंट के बारे में बात करें तो दोस्तों इसमें कोई भी ऐसा हामफल केमिकल नहीं है जो आपके सरीर को कोई नुकसान पहुचाए बलकि आपके सरीर केमिलिटी को बढ़ाने में बहुत अच्छी से मदद करता है इस पाउडर के अंदर गाईज एंटी वाइरल गुर पाये जाते हैं एंटी फंगल गुर पाये जाते हैं antioxidant गुड़ पाय जाते हैं जो के ठंड और खांसी वो आसानी से ठीक करने में मदद करते हैं इसके अंदर तुलसी है तुलसी अपने बोड़ी के लिए बहुत ही जाद अच्छे होती है कफ और खांसी से राहत देने में मदद करेगी डोज की बात करें तो इसका जो डोज है गाईस वो आपको डॉक्टर से कंसल करके इसका सेवन करना है अगर आपको कोई कंफीजन ये डाउट है तो एक वार आप डॉक्टर से कंसल कर ले किस तरीके से सेवन करना है किस तरीके से नहीं करना क्योंकि guys हर किसी की body की इस्तिती अलग अलग होती है medical इस्तिती अलग अलग होती है किसी को फैदा देती है तो किसी को नुक्सान भी कर सकती है इसलिए doctor से consult given आप इसका इस्तिमाल बिलकुल भी न करें ना ही आप इसे overdoses ले प्राइस की बात करें तो इसका प्राइस कोई fix नहीं है time के recording उपन नीचे होता रहता है इसका प्राइस है 150 रुपए जिसे आप online करी सकते हैं market से purchase कर सकते हैं जैसा भी दोस्तों आपको सही लगे आप इसे वहाँ से खरी सकते हैं आपकी choice क्यूपर depend करता है मैं तो guys आपको यही सज़ेस्ट करूँगी कि जहां भी आपको सस्ता affordable मिले आप इसे वहीं से purchase करें वैसे तो guys हमने description box में भी इस product का link mention कर रहा है अगर आप चाहें तो इस link पर click करके भी इस product को खरी सकते हैं याद रखे guys को भी product purchase करें तो सबसे पहले उसकी manufacturing और expiry data आप जरू चेक कर ले कुछ लोग guys expiry date देके विना ही product को purchase तो कर लेती हैं फिर उसका इस्तिमाल करती हैं तो उन्हें side effect होने लगती हैं इसका main reason यह है कि आपने एक expiry product का इस्तिमाल किया है तो अब इसी बात है guys उसका side effect तो होना ही होना है तो हमेशा ध्यार लखना है कि हाँ जो भी product purchase करें तो सबसे पहले उसकी manufacturing और expiry date तो आपन को चेक करनी ही करनी है active ingredient तुलसी, दालचीनी, सुन्ती, कृष्णा मारी यह सारी ingredient है जोकि इमिरिटिव उस तर की रूप में काम करेंगे powerful ingredient है जो कि आपकी सरी को कोई नपसान भी नहीं पहुँचाएंगे बस आपको धिहार लखना है guys कि overdoses न ले नहीं डॉक्टर से concerned के एवन आपको इसकस्तिमाल करना so guys आज की वीडियो में बस आपको प्रजक्टिक रिगारिंग आपका confusion भी दूर होता रहे फिल भी guys यदि आपको इस प्रजक्टिक रिगारिंग या किसी अधर प्रजक्टिक रिगारिंग किसी भी प्रकार की कोई भी जानकारी जाननी चाहिए हो तो आप comment box में भी comment कर सकते हैं हम आपके लिए हमेशा एबलेबल रहेंगे आपकी सायता जरूर करेंगे तो guys हमारी चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना न भूलें धन्यवाद